जय हिंद फ्रेंड्स, आज मैं लेकर आया हूं लास्ट 15 डेज का जो भी मोस्ट इंपॉर्टेंट Current Affairs है उसको मैं लेकर आया हूं आपके लिए। बस आप सुनिए ध्यान से, आपको इसके अलावा कुछ नहीं पढ़ने की जरूरत है। ये जो Current Affairs है मोस्ट इंपॉर्टेंट Current Affairs है, यहाँ से क्वेश्चन आने की संभावना बहुत ही ज़्यादा है। क्योंकि मैं गवर्नमेंट एग्जाम क्रैक कर चुका हूँ तो मैं, मुझे पता है कि कहाँ से क्वेश्चन पूछे जा सक-, जाते हैं, क्यों पूछे जाते हैं। और जो भी हमारे चैनल पर नए हैं इसको प्लीज़ सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें, ताकि जो है आपको टाइम टू टाइम नोटिफिकेशन मिलता रहे। और हमारा जो मैंने फर्स्ट पार्ट बनाया है फर्स्ट जनवरी से सिक्सटीन जनवरी तक, वो भी आप लोग देखें। और अभी जो है सिक्सटीन जैन से थर्टी फर्स्ट जैन तक का मैं बना रहा हूं। तो चलिए फर्स्ट क्वेश्चन हम लोग लेते हैं। FASTag, FASTag recently seen in the news works on which of the following techniques. तो फास्टैग जो है अभी रिसेंटली न्यूज़ में था, तो ये कौन सी टेक्नोलॉजी है ये? तो ये है रेडियो फ्रीक्वेंसी आइडेंटिफिकेशन टेक्नोलॉजी है। जैसे आप देखते होंगे ना जब, आ, टोल पे जाते हैं तो वहाँ पे ये टेक्नोलॉजी का यूज करते हैं, जैसे स्कैन करते हैं और पैसा जो है आपसे डिडक्ट हो जाता है टोल का। तो इसलिए जो है रेडियो फ्रीक्वेंसी टेक्नोलॉजी ये बेस्ट है ये। What target has government set to reduce accidental death by 2030? तो गवर्नमेंट ने क्या टारगेट रखा है कि जो एक्सीडेंटल डेथ हो रहे हैं रोड पे उसको रिड्यूस करने के लिए 2030 तक, तो उसका टारगेट है हमारा 50% का टारगेट है। कितने का टारगेट हम लोगों ने रखा है? गवर्नमेंट ने रखी है 50% तक। What is India's rank in global fire power ranking 2024? तो इंडिया का जो रैंक है global power, fire power ranking में कितना है? फोर्थ रैंक है इंडिया का, ठीक है, फोर्थ रैंक है। Who won the FIFA Best Player of the Year 2023 award in the men's category और women's category? तो FIFA का Best Player of the Year award men और women category में किसको मिला है? लियोन मेसी और इटाना बोनामाटी, ठीक है, ये दोनों को दिया गया है। यही है दोनों का फोटो भी आप देख सकते हैं आप, इना बोनामाटी और ये हैं लियोन मेसी, अर्जेंटीना के प्लेयर हैं, तो ये आपको याद रखना है। और अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया चैनल को तो सब्सक्राइब जरूर करें, क्योंकि आपको नोटिफिकेशन टाइम टू टाइम मिलेगा, क्योंकि मैं बहुत ही इंपॉर्टेंट कंटेंट जो है लेके आपके लिए आया हूं, जो कि पूरी तरह से फ्री ऑफ कॉस्ट है। Which company has become most valuable government company by defeating SBI? तो SBI को पीछे छोड़कर जो है most valuable company government company India का बन चुकी है LIC। LIC का फुल फॉर्म क्या है? Life insurance company. इसकी स्थापना कब हुई थी? 1956 में हुई थी इसकी स्थापना, तो ये आपको याद रखना है। SBI की स्थापना कब हुई थी? 1955 में SBI की स्थापना हुई थी। SBI का पहला, पहले का नाम क्या था? Imperial bank of India. कब उसकी स्थापना हुई थी? 1921। उसका नाम चेंज कब हुआ था? नेशनलाइजेशन कब हुआ SBI का? 1955 में। तो ये आपको याद रखना है। Twelfth general assembly of Asian Buddhist peace conference अभी कहाँ पे स्टार्ट हुआ है? तो ये अभी स्टार्ट हुआ है न्यू दिल्ली में। आप लोग बोध गया बिल्कुल मत मारिएगा, ये हुआ है कहाँ पे? न्यू दिल्ली में। बोध गया में क्या हुआ था? बुद्ध से रिलेटेड क्या है? वहाँ पे भगवान बुद्ध को ज्ञान प्राप्त हुआ था। बोध गया कहाँ पे? बिहार में है।
Recently which state was ranked as best performer in the Indian startup ecosystem ranking? तो इंडियन स्टार्टअप इकोसिस्टम रैंकिंग में बेस्ट परफॉर्मर का अवार्ड जो है तमिलनाडु को मिला है। तमिलनाडु की राजधानी कहाँ पे? चेन्नई है। और वहाँ के जो अभी चीफ मिनिस्टर कौन है? एम के स्टालिन है, वहाँ के चीफ मिनिस्टर हैं। थोड़ा सा मैं फास्ट चल रहा हूँ क्योंकि रिवीजन क्लास है इसलिए मैं फास्ट चल रहा हूँ, ठीक है। और आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। Which organisation recently issued Japanese yen denominated green bond? तो अभी जो है जापानीज का जो है वह करेंसी क्या है? एन, तो उसके डिनोमिनेटेड ग्रीन बॉन्ड अभी कौन सा ऑर्गेनाइजेशन अभी इशू किया था? ये R E C. R E C का फुल फॉर्म क्या है? Rural electrification corporation limited. Rural electrification corporation limited इसका फुल फॉर्म है। तो ये आपको याद रखना है, एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इंपॉर्टेंट। ग्रीन बॉन्ड क्या होता है? ग्रीन बॉन्ड जो है क्या होता है? ग्रीन बॉन्ड इसलिए इशू किया जाता है कि ग्रीन रिन्यूएबल एनर्जी से रिलेटेड जो भी प्रोजेक्ट है उसको फाइनेंस करने के लिए कोई भी कंपनी ग्रीन बॉन्ड लेके आती है। तो इससे जो पैसा इसको मिला होगा वो इंफ्रास्ट्रक्चर, रिन्यूएबल एनर्जी प्रोडक्शन से रिलेटेड इंफ्रास्ट्रक्चर में इन्वेस्ट किया जाएगा। रिसेंटली तेलंगाना गवर्नमेंट जो है collaborated with which organisation to establish centre for fourth industrial revolution. तो अभी जो है वह तेलंगाना गवर्नमेंट ने टाई अप किया है कौन सा ऑर्गेनाइजेशन के साथ एक सेंटर स्टैब्लिश करने के लिए। किस रिलेटेड सेंटर होगा वो? फोर्थ इंडस्ट्रियल रिवोल्यूशन से रिलेटेड। तो ये होगा वर्ल्ड बैंक से इन्होंने टाई अप किया है। फोर्थ इंडस्ट्रियल रिवोल्यूशन किससे रिलेटेड है? एआई से रिलेटेड है, जैसे आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस हो गया आपका, चैट जीपीटी वगैरह आप लोग देख रहे होंगे, इंटरनेट ऑफ थिंग है इसके अंदर आता है जो फोर्थ इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन है। तो ये सारी चीज़ें आपको, रोबोटिक्स हो गया, रोबोटिक्स, तो ये सारे जो है वह फोर्थ इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन के अंदर आते हैं, ये सब जो डेवलपमेंट चल रहे हैं। पनामा कैनाल जो है अभी रिसेंटली न्यूज़ में था, किसको कनेक्ट करता है? अटलांटिक ओशियन और पैसिफिक ओशियन को कनेक्ट करता है, ये आपको याद रखना है। देखिए मैप में भी आप देख सकते हैं यहाँ पे ये है आपका, यहाँ पे पनामा कैनाल है, यहाँ पे साउथ अमेरिका इधर, इधर नॉर्थ अमेरिका है, हाँ, तो ये दोनों को कनेक्ट करता है इस तरह से। Nineteenth summit of non alignment movement कहाँ पे हुआ है? युगांडा हुआ है। युगांडा, युगांडा की राजधानी कहाँ पे? कंपाला। वहाँ पे जो है, है नॉन अलाइंड मूवमेंट का जो है अभी सबमिट हो रहा है। युगांडा की राजधानी कहाँ पे मैंने बताया आपको? कंपाला। इसका थीम क्या है? थीम अक्सर एग्जाम में पूछा जाता है। थीम है deepening cooperation for shared global affluence, ये आपको याद रखना है, ठीक है। Deepening cooperation for shared global affluence, ये आपको याद रखना है। थीम अक्सर पूछे जाते हैं एग्जाम में। Which startup company of China अभी जो है वर्ल्ड का फर्स्ट न्यूक्लियर बैटरी बनाया है? तो ये इस कंपनी का नाम है बीटा वोल्ट, ठीक है, बीटा वोल्ट। चाइना की राजधानी कहाँ पे है? चाइना की राजधानी है बीजिंग।
Which operation, अभी कौन सा ऑपरेशन लॉन्च किया गया है इंडियन आर्मी के द्वारा सारे टेररिस्ट को ख़त्म करने के लिए जम्मू कश्मीर में? तो उस ऑपरेशन का नाम है ऑपरेशन सर्वशक्ति। क्या नाम है? ऑपरेशन सर्वशक्ति। बस आप सुनते जाइए, आपको इसके अलावा कुछ पढ़ने की जरूरत नहीं है, आपको याद होते जा रहा होगा मेरे ख्याल से। तो बस आप सुनिए, आपको याद होगा, आपका जो है वह Current Affairs ऑटोमेटिकली इंप्रूव हो जाएगा। Which state recently launch the Mahatari Vandana Yojana? तो ये जो स्कीम्स है वो छत्तीसगढ़ गवर्नमेंट ने लॉन्च किया गया है। जैसे वह, अ, लाडली बहना योजना था मध्य प्रदेश में, उसी के तर्ज पे महतारी वंदना योजना लॉन्च किया गया है। What is the Qanat system, अभी न्यूज़ में था। तो जैसे वाटर क्राइसिस हो चुका है, हो रहा है वहाँ पे हर जगह, बहुत जगह वाटर क्राइसिस हो रहा है, तो ये एंशिएंट सिस्टम है वाटर सप्लाई करने के लिए, वाटर सप्लाई सिस्टम है ये। तो अफ्रीका में अभी जो क्राइसिस चल रहा था वाटर के लिए, तो वहाँ पे इस सिस्टम को यूज़ किया जा रहा है वाटर सप्लाई सिस्टम का, इसलिए ये न्यूज़ में था। Which organisation developed second generation distress alert transmitter for the fisherman? तो फिशरमैन के लिए जो है वह, अ, अलर्ट ट्रांसमीटर सिस्टम इंट्रोड्यूस किया गया है। कौन बनाया है इसको? इसरो के द्वारा बनाया गया है। किसके द्वारा बनाया गया है? इसरो के द्वारा बनाया गया है। कौन है इसके इसरो के चेयरमैन अभी? एस सोमनाथ। अभी न्यूज़ में था क्योंकि हम लोग ने चंद्रमा पे पहुंचा है जो, तो इसलिए जो है वो न्यूज़ में था इसरो। इसरो के बारे में आपको हमेशा ध्यान रखना, इसरो से रिलेटेड कुछ भी न्यूज़ हो वो इंपॉर्टेंट हो जाता है। Who has been appointed as first female neutral umpire by ICC for bilateral series? तो अभी जो है वह फर्स्ट फीमेल न्यूट्रल अंपायर नियुक्त किया गया है आईसीसी के द्वारा। तो वो फीमेल अंपायर का नाम क्या है? सुई रेडफर्न। क्या नाम है? सुई रेडफर्न, इंग्लैंड की हैं ये। तो ये ही यही हैं जिनकी मैं बात कर रहा था। चांगे सिक्स मिशन रिसेंटली जो है वह न्यूज़ में था, एसोसिएटेड विथ which country? तो ये है भैया चाइना से रिलेटेड है। किससे? चांग सिक्स मिशन जो है किससे रिलेटेड है? चाइना से रिलेटेड है ये। North Korea tested under water nuclear capable drone. तो नॉर्थ कोरिया जो है अभी जो है under water nuclear capable drone launch किया है, उसका नाम क्या है? हेल 523। क्या नाम है? हेल 523, ये आपको याद रखना है। पीएम मोदी जो है अभी Boeing India engineering and technology centre कहाँ पे लॉन्च किया है, इनोग्रेट किया है? बैंगलोर में इसका लॉन्चिंग हुआ है, तो ये आपको याद रखना है। India first India innovation centre for graphene कहाँ पे लॉन्च किया गया? इंडिया का फर्स्ट जो है India innovation centre for graphene launch किया गया आपका कोची। कोची कहाँ पे है? केरला में है। World's tallest bronze statue of social justice of doctor B R Ambedkar कहाँ पे लॉन्च किया गया इसको, कहाँ पे बनाया गया है? Statue for social justice of doctor B R Ambedkar ये बनाया गया है विजयवाड़ा, आंध्र प्रदेश में, यहाँ पे ये बनाया गया है। वर्ल्ड का टॉलेस्ट है ये।
इससे कौन सा मेटल है? ब्रॉन्ज मेटल से बनाया गया है। Chandaka Dampara wild life sanctuary अभी रिसेंटली न्यूज़ में था। कौन से कहाँ पे ये सिचुएटेड है? उड़ीसा में सिचुएटेड है ये चंद Chandaka Dampara wild life sanctuary. आपसे जब भी पूछा जाए तुरंत मारे उड़ीसा। ग्रीन रूम्स रिसेंटली जो है वह न्यूज़ में था, किससे एसोसिएटेड है ये? ये यूक्रेन से एसोसिएटेड है। जैसे गाजा और सॉरी रशिया ने जैसे उस पर अटैक कर दिया यूक्रेन पे, तो आ, कुछ जैसे ऑर्गेनाइजेशन है वहाँ पीस के लिए एक इनिशिएटिव लिया गया है green rooms. Which IIT recently collaborated with Altair to establish the e mobility simulation lab? तो कौन सी आईआईटी जो है वह अभी अल्टर नामक कंपनी से एस्टैब्लिश किया है। क्यों एस्टैब्लिश किया है, कोलैबोरेट किया है? ई मोबिलिटी साइमुलेशन लैब बनाने के लिए। तो ये IIT Bombay, IIT Bombay R and D को बढ़ावा देने के लिए ये इनिशिएटिव लिया गया है। Which organisation releases annual status of education report, जिसको कहते हैं आशा रिपोर्ट, एजुकेशन से रिलेटेड है। तो एनजीओ है एक प्रथम फाउंडेशन, उसी के द्वारा इसको रिलीज किया जाता है। Which organ of the body is most commonly affected by Crohn's disease? ये एक type of inflammatory bowel disease है। तो ये किससे रिलेटेड है? ये ये स्मॉल इंटेस्टाइन जो छोटी आंत होती है उससे ये रिलेटेड है। तो आपको याद रखना है क्रोहन डिसीज जो है किससे रिलेटेड है? ये स्मॉल इंटेस्टाइन से रिलेटेड है ये। Which state is celebrated ninth edition Paka Paga Hornbill festival? तो कौन सा जो स्टेट है अभी पाके पागा हॉर्नबिल फेस्टिवल जो है सेलिब्रेट किया जाती है अरुणाचल प्रदेश से। पाके टाइगर रिजर्व भी अब कहाँ पे आपका? अरुणाचल प्रदेश में ही है। तो ये आपको याद रखना है। यहाँ के जो ट्राइब जो होते हैं ये नीसी ट्राइब, यही लोग सेलिब्रेट करते हैं। तो आपको ये भी फैक्ट मिल गया कि नीसी ट्राइब कहाँ से बिलोंग करते हैं, ये अरुणाचल प्रदेश से बिलोंग करते हैं। Which day is celebrated as Parakram Diwas? तो ये मनाया जाता है तेईस जनवरी को। तेईस जनवरी को किसका बर्थडे हम लोग मनाते हैं? तेईस जनवरी अठारह सौ संतानवे को सुभाष चंद्र बोस का। तो उनके जन्म दिवस पे हम लोगों ने गवर्नमेंट ने डिसाइड किया कि पराक्रम दिवस के रूप में हम लोग मनाएंगे। दोस्तों आपको वीडियो कैसा लगा आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। सब्सक्राइब करिएगा, आपको नोटिफिकेशन टाइम टू टाइम मिलते रहेगा। According to Forbes report which is the top country in terms of gold reserve? तो फोर्ब्स रिपोर्ट के अकॉर्डिंग जो है कौन सा कंट्री टॉप पे है गोल्ड रिजर्व में? तो ये यूएसए है। कौन सा है टॉप पे? यूएसए है। जैसे यूएसए फर्स्ट रैंक पे है गोल्ड रिजर्व में, इंडिया जो है आपका नाइन्थ रैंक पे है और रसिया जो है फिफ्थ रैंक पे। आपको मैं लिस्ट भी बता देता हूँ कि कैसे कैसे है। सबसे पहला USA, then Germany, then Italy और अपना जो है वह इंडिया नाइन्थ रैंक पे है और ये नीदरलैंड टेंथ रैंक पे है। तो बस तीन याद रखिए, टॉप पे कौन है? तीन है, यूएसए, जर्मनी और इटली, और गोल्ड नाइन्थ पे अपना इंडिया, अपना भारत। और सबसे ज़्यादा गोल्ड प्रोडक्शन कहाँ पे होता है? चाइना में होता है। सबसे ज़्यादा गोल्ड प्रोडक्शन होता है आपका चाइना में होता है। सबसे ज़्यादा जो है वह डायमंड प्रोडक्शन कहाँ पे होता है? वो होता है रसिया में, ठीक है। तो ये जो डेटा है आपका रिजर्व कहाँ पे, उसका डेटा है, तो ये आपको याद रखना है। अभी जो है थर्ड अफ्रीकन कंट्री बन गया है जो मलेरिया फ्री सर्टिफिकेशन दिया गया डब्ल्यू एच ओ के द्वारा। तो वो कंट्री है अफ्रीका का कौन सा? कैबो वर्दे। इसलिए न्यूज़ में था, ये आपको याद रखना है। जो भी करंट से न्यूज़ है मैं आपको बता दे रहा हूँ, इससे बाहर कहीं नहीं जाएगा, कोई भी क्वेश्चन नहीं आएगा। According to Forbes which is the strongest currency in the world? तो स्ट्रॉन्गेस्ट करेंसी कौन है? कुवैत का दिनार जो है वह स्ट्रॉन्गेस्ट करेंसी है। फोर्ब्स का रिपोर्ट आया है, उसके अकॉर्डिंग स्ट्रॉन्गेस्ट जो है करेंसी कौन है? वो है कुवैत का दिनार। Indian Immunologicals launches the country's first indigenous hepatitis A vaccine. तो अभी जो है इंडियन इम्यूनोलॉजिकल्स जो है लॉन्च किया है इंडिजीनियस हेपेटाइटिस ए वैक्सीन, तो इसका नाम है हैवी श्योर। क्या नाम है उसका? हैवी श्योर है इसका नाम। Which airport received best airport of the year award in at the Wings India award 2024? तो कौन से एयरपोर्ट को दिया गया बेस्ट एयरपोर्ट का अवार्ड? तो न्यू दिल्ली और बैंगलोर एयरपोर्ट, ये दोनों को जो है वह बेस्ट एयरपोर्ट का अवार्ड दिया गया है। Which state has started caste census survey after Bihar? तो अभी जो है वह आंध्र प्रदेश दूसरा स्टेट बन चुका है जिसने अनाउंस किया है कि वह कास्ट सेंसस कराएगा। पहला स्टेट कौन था? वो पहला स्टेट था हमारा बिहार। यही है आंध्र प्रदेश के सीएम है। क्या नाम है इनका? जगनमोहन, जगनमोहन रेड्डी। दोस्तों कमेंट आप लोग जरूर किया करें, कमेंट कर कर जरूर बताएँ कि वीडियो आपको कैसा लगा। अगर आपको कुछ इंप्रूवमेंट चाहिए और कंटेंट चाहिए तो आप मुझे बता सकते हैं और मैं उस पर आपको रिप्लाई करूंगा, पर्सनली मैं रिप्लाई करूंगा। Which union ministry जो है वह सीरियस फ्रॉड इन्वेस्टिगेशन ऑफिस से रिलेटेड है ये। तो ये है किसके अंदर आता है? ये, ये आता है मिनिस्ट्री ऑफ कॉर्पोरेट अफेयर्स से अंदर आता है। सीरियस फ्रॉड इन्वेस्टिगेशन ऑफिस जो है वह किसके अंदर आता है? Ministry of corporate affairs. अभी जो मिनिस्ट्री ऑफ कॉर्पोरेट अफेयर्स कौन है, कौन मिनिस्टर है? पीयूष गोयल जी हैं। Who is the author of Tamil novel Naan Thaan Aurangzeb, जिसको इंग्लिश में कहा जाता नाम दिया गया कन्वर्सेशन विथ औरंगजेब। तो इसके राइटर जो है वह चारू निवेदिता हैं और इसका इंग्लिश ट्रांसलेशन किसने किया है? नंदिनी कृष्णन ने किया है, ठीक है। इंग्लिश ट्रांसलेशन का नाम यही है, conversation with Aurangzeb. Which country has recently signed an agreement with United States to purchase Tomahawk missile? तो अभी जो है कौन सी कंट्री जो है यूएसए के साथ डील साइन की है टोमाहॉक मिसाइल परचेज करने के लिए? तो यह कंट्री है आपका जापान। कौन सी कंट्री है? जापान ने साइन किया है।
Recently which state launched my school my pride campaign for education transformation? तो माई स्कूल माई कैंपेन जो है वह एजुकेशन से ट्रांसफॉर्मेशन के लिए जो है वो लॉन्च किया गया है। किसके द्वारा? हिमाचल प्रदेश के द्वारा ये लॉन्च किया गया है। ये स्कीम बहुत ही अच्छा है स्कीम। ये नेशनल एजुकेशन पॉलिसी 2020 आ, को फॉलो करने की कोशिश की जा रही है इसके अंदर। सुल्तानपुर बर्ड सेंचुरी अभी न्यूज़ में था, कहाँ पे लोकेटेड है ये सुल्तानपुर बर्ड सेंचुरी? ये हरियाणा में आपका। What is the primary objective of strategic intervention for green hydrogen trans-, transition program which recently news में अभी था? तो प्राइमरी ऑब्जेक्टिव क्या है? Strategic intervention for green hydrogen, uh, transition programme, इसको शॉर्ट में बोले तो साइट प्रोग्राम। तो ये ग्रीन हाइड्रोजन प्रोडक्शन इसका मकसद है। क्या नाम, क्या प्रोडक्ट इसका है, एम क्या है? Green hydrogen production. Green hydrogen mission भी आपने सुना होगा, तो उसी के अंदर एक तरह से ग्रीन हाइड्रोजन को प्रमोट करने के लिए ये इनिशिएटिव स्टार्ट किया गया है। What is the IUCN status of great Indian bustard? Recently अभी न्यूज़ में था, ये क्रिटिकली एंडेंजर्ड कैटेगरी में आता है ये। ये जनरली कहाँ पे पाया जाता है? ये राजस्थान में पाया जाता है। ये बर्ड है ग्रेट इंडियन बस्टर्ड, तो ये राजस्थान के एरिया में पाया जाता है। Bureau of police research and development कौन से मिनिस्ट्री के अंदर आता है? तो ये अंदर आता है ministry of home and affairs के अंदर आता है। ये पु-, पुलिस डिपार्टमेंट में जो रिसर्च एंड डेवलपमेंट है, जैसे टेक्नोलॉजी का यूज हो, आ, पुलिस थानों को जो है वह, आ, टेक्नोलॉजिकली अपग्रेड करने की बात हो, तो ये सब के, के लिए जो है ये इंस्टीट्यूट है basically. Which one of the following is the highest point of Aravalli range? तो अरावली रेंज का हाईएस्ट पॉइंट क्या है? गुरु शिखर। क्या है? गुरु शिखर, ये राजस्थान में है। Recently which institution has been selected for Subhash Chandra Bose Aapda Prabandhan Puraskar 2024? कौन सी कैटेगरी में? इंस्टीट्यूशनल कैटेगरी में है। तो इसका नाम क्या है? 60 पैराशूट फील्ड हॉस्पिटल यूपी। ठीक है, 60 पैराशूट फील्ड हॉस्पिटल यूपी, ये आपको याद रखना है कि सुभाष चंद्र बोस आपदा प्रबंधन अवार्ड किसको मिला है इंस्टीट्यूशनल कैटेगरी में? 60 parachute field hospital UP, Uttar Pradesh. हमारा संविधान हमारा सम्मान कंपेन जो है अभी न्यूज़ में था, ये ministry of law and justice से रिलेटेड है ये। Which global financial institution became the anchor investor in the India's largest renewable energy infrastructure investment trust? तो अभी जो है कौन सा ग्लोबल फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन जो है वह एंकर इन्वेस्टर मतलब इनिशियल इन्वेस्टर बना है इंडिया का renewable energy infrastructure investment trust में? तो ये है, है आपका Asian infrastructure investment bank AIIB जो है इसके आ, में जो है एंकर इन्वेस्टर बना है। एआईबी का हेडक्वार्टर कहाँ पे आप लोग बताइए? ए आई ए आई बी का हेडक्वार्टर जो है आपका बीजिंग में है। और NDB national development bank, national development bank का हेडक्वार्टर कहाँ पे? शंघाई में है। शंघाई जो है वह वर्ल्ड का बिगेस्ट पोर्ट है, आपको याद रखना, वर्ल्ड का बिगेस्ट पोर्ट अगर पूछे तो कहाँ पे? शंघाई में है। यहाँ पे देखिए गोबी डेजर्ट है, यहाँ पे गोबी डेजर्ट जो है इधर आपका आ, मंगोलिया और आ, ये चाइना के बीच में है। और तकला मकान डेजर्ट कहाँ पे? ये बीपीएससी में पूछा है, अक्सर पूछा जाता है, ये भी है चाइना में है आपका। और मंगोलिया की राजधानी कहाँ पे? उलन बतोर। तो ये सारी चीज़ें आपको याद रखना है। मैं जो भी फैक्ट बता रहा हूँ, जो इंपॉर्टेंट फैक्ट है बस वही ले रहा हूँ, जो आपके एग्जाम्स में अक्सर पूछे जाते हैं। यहाँ के जो जैसे प्रेसिडेंट जो है अभी जी जिनपिंग है, चाइना के प्रेसिडेंट हैं। नेशनल वोटर्स डे कब मनाया जाता है? ये 25 जनवरी को मनाया जाता है, ट्वेंटी फिफ्थ जनवरी को नेशनल वोटर्स डे के रूप में हम लोग मनाते हैं। एंड्रोग्राफिक्स थेनेसिस, ये जो है इनिशियली न्यूज़ में था, ये क्या है? ये प्लांट है। ये अभी जो भारत रत्न किनको दिया गया है? भारत रत्न सम्मानित किया गया है कर्पूरी ठाकुर, ये मरणोपरांत इनको दिया गया है, ये बिहार के चीफ मिनिस्टर थे। आप लोग कमेंट बॉक्स में बताएँ कि कौन सा फॉरेनर्स थे जिनको भारत रत्न दिया गया था, आप लोग कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएँ। Advance domestic drones have inducted into Iranian army, तो अभी जो है ईरानियन आर्मी में डोमेस्टिक ड्रोन इंट्रोड्यूस किया गया है, तो उसका नाम है अबाबिल फोर एंड अबाबिल फाइव। ये दोनों जो है वह ड्रोन है, वह ईरानियन आर्मी में इसको इंडक्ट किया गया है। अभी जो है best documentary feature at Oscar, Oscar के लिए नॉमिनेट किया गया है बेस्ट डॉक्यूमेंट्री कैटेगरी में, तो वो है to kill a tiger. Movie का नाम क्या है? टू किल अ टाइगर। ये जो है वह निशा पाहुजा ने डायरेक्ट किया है इसको, और ये झारखंड की एक लड़की की कहानी है जिसके साथ जो है वह रेप हो गया था। छोटी सी लड़की, तेरह साल की उम्र की लड़की, उसके कज़न ने ही उसके साथ रेप किया था। तो ये पूरी कहानी बहुत ही अच्छी मार्मिक कहानी है, आ, और एक तरह से देखें तो फादर और गर्ल की कहानी है, किस तरह से पिताजी ने मदद आ, पीछे नहीं हटे और समाज से लड़ते हुए जस्टिस के लिए ट्राई किया। तो एक बहुत ही अच्छी है, उनको प्रोबेबली ऑस्कर मिलना चाहिए। डेजर्ट नाइट नाइट एक्सरसाइज जो अभी जो है वह कौन कौन से कंट्री के बीच में हो रहा है, ये इंडिया, फ्रांस और यूएई के बीच में जो है वह desert night exercise aircraft exercise है, ये हो रहा है। अभी जो है colonel C K Naidu life time achievement award किनको दिया गया है? रवि शास्त्री और फारूक इंजीनियर, ये दोनों को दिया गया है, ये दोनों को दिया गया है, ये दोनों क्रिकेट से रिलेटेड हैं ये, तो इन दोनों को दिया गया है।
डी के बसु जजमेंट जो अभी न्यूज़ में था वो किससे रिलेटेड है? ये protect the rights and dignity of individual in police custody. अक्सर आप सु-, देख सुनते होंगे न्यूज़ में कि पुलिस कस्टडी में किसी की मौत हो गई, टॉर्चर के कारण मौत हो गई पुलिस कस्टडी में, जेल में, तो इससे रिलेटेड जो है डी के बसु जजमेंट दिया गया है। इसी को फॉलो करने के लिए कहा जाता है पुलिस वालों को। India sent 40,000 litres of malathion कौन से कंट्री को? वहाँ पे जो थ्रेट आया है लोकस्ट का, जो, आ, कीड़े, कीड़े वगैरह का, तो उसके कारण जो है वह लड़ने के लिए इंडिया ने मेलाथियोन, आ, भेजा है। तो ये अफगानिस्तान में, अफगानिस्तान में जो है वह जो भी क्रॉप्स हैं वहाँ पे, आ, कीड़ों का अटैक हो गया है। तो ये एक तरह से पे-, मेलाथियन जो है एक तरह से पेस्टिसाइड है। तो ऐसी ही भुखमरी है अफगानिस्तान में, गरीबी है और ऑलरेडी जो है वह, आ, लोकस्ट के अटैक के कारण जो है काफ़ी फसलें बर्बाद हो रही हैं। तो इंडिया ने हेल्प के लिए मेलाथियोन जो एक पेस्टिसाइड है उसको वहाँ पे भेजा है ताकि जो है वहाँ के फसलों को बचाया जा सके। Where was the forty second day Mahamandala festival inaugurated? तो अभी जो है वह 42 दिनों का महामंडल फेस्टिवल जो है इनोग्रेट हुआ है कहाँ पे? उत्तर प्रदेश में। अभी जो है वह अयोध्या फे-, आ, में राम जन्मभूमि में प्रतिष्ठा हुआ था, प्राण प्रतिष्ठा, तो उसी के बाद जो है ये महामंडला फेस्टिवल वहाँ पे शुरू किया गया 42 दिनों का। Why is the lake Retba commonly refer to as pink lake? तो लेक रेतबा जो है, आ, अभी उसको, आ, पिंक लेक क्यों कहा जाता है? तो उसको इसलिए कहा जाता है कि abundance of halophilic green algae, तो हेलोफिलिक ग्रीन एल्गी है वहाँ पे, इसीलिए जो है उसको पिंक लेक कहा जाता है। इसमें पॉल्यूशन होने के कारण काफ़ी न्यूज़ में था। ये लेक रेतबा जो है, ये लेक कहाँ पे है? ये है सेनेगल। सेनेगल एक कंट्री है वेस्टर्न अफ्रीका में, वहाँ पे ये लेक है। सेनेगल की राजधानी कहाँ पे है? डाकर। कहाँ पे है? डाकर जो है वो वहाँ की, आ, राजधानी है। और इसका ऑफिशियल लैंग्वेज क्या है? ऑफिशियल लैंग्वेज इसका फ्रेंच है। और इसका जो है करेंसी क्या है? West African franc. Global economic prospect report जो है वह कौन रिलीज करता है? ये रिलीज किया जाता है वर्ल्ड बैंक के द्वारा। अभी रिसेंटली आया था इसलिए ये न्यूज़ में था। इसने देखिए जैसे प्रेडिक्ट किया है कि सेंट्रल एशिया का जो ग्रोथ फोरकास्ट इसने किया है ये लगभग 4.8% रहेगा 2024-25 में। How many specific products of Arunachal Pradesh got GI tag? तो अभी अरुणाचल प्रदेश से जो है वह जीआई टैग मिला है 12 प्रोडक्ट को। क्या क्या है उसको भी हम लोग फास्टली देखते हैं। टेक्सटाइल में जो है कौन कौन सा है? ताई, खामती, अपतानी, मोनपा, नीसी, गालो, आदि। और यहाँ इधर देखिए आदि, अपोंग, दाव, दाव क्या है? सॉर्ड है, तलवार, आ, मिलट है, एंगनायत मिलट, मोनपा हैंडमेड पेपर है, सिंगपा फलप है जिसको सिंगपो टी कहते हैं, मरुआ आपो, ठीक है, ये भी मिलेट है एक तरह से, बेवरेज है, आ, पीने का चीज़ है। तो ये है, ये सारे जो है वह इनको जीआई टैग मिला है अरुणाचल प्रदेश से। तो ये आपको याद रखना है। अरुणाचल प्रदेश जो भी है, अरुणाचल प्रदेश से अक्सर जो है न्यूज़ में रहता है, तो नॉर्थ ईस्ट स्टेट से अक्सर क्वेश्चन पूछे जाते हैं, इंपॉर्टेंट है, आपको याद रखना है।
India will export BrahMos supersonic missile किसको देने जा रहा है? ये अभी एक्सपोर्ट करेगा फिलीपींस को। ब्रह्मोस जो है वह <clears throat> सुपरसोनिक मिसाइल इंडिया और रसिया के कोलैबोरेशन से बनाया जाता है। फिलीपींस की राजधानी कहाँ पे? मनीला है। फोर्टीन्थ पुलिस कमांडो कंपटीशन कहाँ पे भी हुआ हो रहा है? विशाखापट्टनम। विशाखापट्टनम कहाँ पे? आंध्र प्रदेश में। इंडियन वीमेंस हॉकी टीम अभी जो है वह पेरिस ओलंपिक 2024 में जो होने वाला है उसके लिए वह क्वालिफाई नहीं कर पाई। वो तो किसके किसके बीच में मैच था जिससे, जिसमें वो हार गई? तो जापान के अगेंस्ट मैच था, उसी में ये हार गई। क्वालिफाइंग मैच हुआ था रांची में, झारखंड की राजधानी रांची में, और इस वहाँ पे उनकी हार हुई इंडियन टीम की। तो अब जो है वह इंडियन टीम, अ, ओलंपिक में, पेरिस ओलंपिक में पार्टिसिपेट नहीं कर पाएगी। फाइनेंस और पंचायती राज इंस्टीट्यूशन रिपोर्ट अभी न्यूज़ में था, अभी किसके द्वारा रिलीज किया था? ये RBI, reserve bank of India के द्वारा रिलीज किया गया है। पंचायती राज इंस्टीट्यूशन में, में फाइनेंस से रिलेटेड जो भी प्रॉब्लम्स हैं उसको इसमें उठाया गया है कि ग्रांट को कैसे बढ़ाया जाए, कैसे जो है उनके इकोनॉमिक स्टेटस पंचायती राज का को का फाइनेंस को कैसे इम्प्रूव किया जाए, तो उसके बारे में ये बताया गया ताकि जो है पीआरआई पंचायती राज और भी अच्छा काम कर सके हमारे देश में। Forty fourth all India criminology conference of national forensic science university कहाँ पे हुआ है? यह है गांधीनगर में। कहाँ पे? गांधीनगर में। और गांधीनगर के मेंबर ऑफ पार्लियामेंट कौन है? हमारे होम मिनिस्टर अमित शाह। गांधीनगर किसकी राजधानी है? गुजरात की राजधानी है। गुजरात की गांधीनगर एक प्लान्ड सिटी है। India surpassed which country to become the fourth largest equity market globally. तो अब जो है इंडिया जो है वह फोर्थ लार्जेस्ट इक्विटी मार्केट, हमारा शेयर मार्केट है चौथा सबसे बड़ा इक्विटी मार्केट हो चुका है, शेयर मार्केट हो चुका है। तो वो पहले था हांगकांग, इसको पीछे छोड़कर इंडिया जो है अभी चौथे रैंक पे आ, आ चुका है। सबसे बड़ा, आ, शेयर मार्केट किसका है? वो है नैस्डैक यूएसए का। बीएसएफ बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स कौन से मिनिस्ट्री के अंदर आता है ये बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स? ये आता है आपका मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स के अंदर आता है बीएसएफ। जॉम्बी वायरस अभी जो है न्यूज में था, related to which of the following, तो ये है आपका ancient virus are frozen in the Arctic perform. तो आर्कटिक में ये न्यूज़ में था इसलिए मैं इसको ले लिया हूँ। जॉम्बी वायरस बस ये याद रखिए आर्कटिक से रिलेटेड है ये, ठंडी जगह पे। Grantha script once used to write Sanskrit was mainly from which Indian state. तो ग्रंथा स्क्रिप्ट जो है वह संस्कृत और तमिल लिखने के लिए यूज किया जाता था, तो यह है तमिलनाडु से रिलेटेड है। यहाँ पे अभी इंस्क्रिप्शन पाए गए मिले हैं तो इसलिए ये न्यूज़ में था।
What is the name of the first large language model introduced by Co Rover A I? A I क्या आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस। तो ये कंपनी के द्वारा जो है first large language model launch किया गया है। क्या है? भारत जीपीटी। जैसे चैट जीपीटी है, एआई का फॉरेनर का है, अभी इंडियन भारत जीटीपी, जीपीटी लॉन्च किया गया है। किसके द्वारा? को रोवर एआई कंपनी के द्वारा। ये डिफरेंट डिफरेंट इंडिया के डिफरेंट डिफरेंट लैंग्वेज में, 22 लैंग्वेज में लॉन्च किया गया है। तो कोई भी लैंग्वेज में आप क्वेश्चन पूछेंगे वो जवाब देगा। मार्केट एक्सेस इनिशिएटिव स्कीम जो है वह किससे रिलेटेड है? तो यह एक्सपोर्ट प्रमोशन स्कीम है ये market access initiative. Who has become the first woman to hold rank of Subedar in Indian Army? तो इंडियन आर्मी में सूबेदार रैंक किसको, किसको, अ, प्रमोट मिला है, प्रमोशन मिला है? प्रीति रजक को मिला है। ये शूटिंग से भी रिलेटेड है, ये, ये बेसिकली स्पोर्ट्स वुमन है। अरमेडो क्या है? अरमेडो जो है वह लाइट स्पेशलिस्ट व्हीकल है। ये क्या है? लाइट स्पेशलिस्ट व्हीकल है ये अरमेडो। Eighty fourth all India presiding officer का कॉन्फ्रेंस कहाँ पे हुआ है? ये मुंबई में हुआ है। कौन उद्घाटन किए थे उसके? ओम बिरला, जो हमारे लोकसभा के स्पीकर हैं। अभी थ्री सैटेलाइट जिसका नाम है महदा, कहयान और हाथेफ वन स्पेस में लॉन्च किया गया है। कौन से कंट्री के द्वारा लॉन्च किया गया है? ईरान के द्वारा लॉन्च किया गया है। जो मैं पढ़ा रहा हूँ उससे ज़्यादा मतलब मोर यहाँ से क्वेश्चन आने के बहुत ज़्यादा संभावना है, इसलिए बस आप सुनिए, ध्यान से सुनिए। और चैनल को सब्सक्राइब अभी तक नहीं किए तो क्या करें भाई साहब, सब्सक्राइब तो करिए आप, सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए, शेयर करिए, कमेंट करिए, सारे फैसिलिटी आपको दिया जा रहा है। और Telegram channel का लिंक दिया हुआ है उसको भी ज्वाइन करें, वहाँ से आपको काफ़ी अच्छे अच्छे कंटेंट मिलेंगे वहाँ पे। Foundation of North East India's first central yoga and naturopathy research institute कहाँ पे ये? डिब्रूगढ़ आसाम में, ठीक है। अभी जो है वो डिब्रूगढ़ आसाम में जो है, अ, first central yoga and naturopathy research institute खुल रहा है, जो कि नॉर्थ ईस्ट का पहला होगा। इंडियन न्यूज़पेपर डे 2024 कब मनाया जाता है? 29 जनवरी, 29 जनवरी को मनाया जाता है। और 30 जनवरी को क्या मनाया जाता है? शहीद दिवस मनाया जाता है। गांधी जी का मृत्यु उस दिन उनकी हत्या कर दी गई थी 30 जनवरी 1948 को। Singchung Bugam village community reserve ये कहाँ पे लोकेटेड है? ये अरुणाचल प्रदेश में लोकेटेड है। इनसैट थ्री डी एस अभी जो इसरो के द्वारा लॉन्च किया गया है, तो ये क्या है? ये है मेट्रोलॉजिकल सैटेलाइट है। ये, ये मेट्रोलॉजिकल सैटेलाइट क्या होता है? जैसे ओशियन का टेम्परेचर वगैरह, ज़मीन में जो क्या प्रॉब्लम है, टेम्परेचर क्या है, और तो ये सारी चीज़ों के बारे में जो है वह जानकारी देगा।
डोगरी फोक डांस अभी न्यूज़ में था, तो ये कहाँ से रिलेटेड है? ये ये जम्मू से, जम्मू, जम्मू का है ये Dogri folk dance. Article of the constitution, कौन सा आर्टिकल में जो है वह सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया के एस्टेब्लिशमेंट का मेंशन किया गया? आर्टिकल 124। अभी जो है वह सिल्वर जुबली चल रहा है, आ, इसका स्थापना कब हुआ था सुप्रीम कोर्ट का? 26 जैन 1950, ठीक है। तो सिल्वर जुबली सेलिब्रेशन चल रहा है, तो इसलिए जो ये न्यूज़ में था। अभी चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया कौन है? D Y Chandrachud. Directorate of revenue intelligence अभी न्यूज़ में था, किससे रिलेटेड है ये? मिनिस्ट्री ऑफ कॉर्पोरेट अफेयर्स, ठीक है। और सॉरी, ये मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस से रिलेटेड है, ये नहीं है मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस से रिलेटेड है ये, ठीक है। मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस के अंदर आता है डायरेक्टोरेट ऑफ रिवेन्यू इंटेलिजेंस, ठीक है, ये करेक्ट कर लेगा। मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस के अंदर आता है directorate of revenue intelligence. Smuggling हो रहा है, जो एंटी स्मगलिंग हो रहा है वो सबको रोकने के लिए, काउंटर करने के लिए उसका है। Who become the president of Comoros, fourth time बना है, कौन है ये? अजाली ओसोमानी। ये चौथी बार जो है कोमोरस के प्रेसिडेंट बने हैं। ये कोमोरस कहाँ पे है? ये अफ्रीका में कंट्री है। जैसे अफ्रीका का मैप होगा, ये अफ्रीका हो गया, यहाँ पे हो गया मेडागास्कर, यहाँ पे देखिएगा छोटा सा कंट्री है कोमोरस, इधर जो है इंडियन ओशियन है। तो ये आपको मैप में बता दिया हूँ थोड़ा अंडरस्टैंडिंग के लिए, ठीक है। मिनिस्ट्रीज टैबलो, अब झांकियाँ जो निकली है जिसका थीम था इंडिया मदर ऑफ डेमोक्रेसी, और वो फर्स्ट प्राइज उनको मिला है रिपब्लिक डे अभी जो हुआ है उसमें। तो कल्चरल मिनिस्ट्री का जो झांकी था उसको फर्स्ट प्राइज दिया गया। उसका थीम क्या था? इंडिया मदर ऑफ डेमोक्रेसी उसका थीम था। तो दोस्तों आज का Current Affairs यहीं पे समाप्त होता है। आपको ये सेशन कैसा लगा आप लोग कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। और जो भी मैं क्वेश्चन लिया हूँ यहाँ से जनवरी में जितने भी Current Affairs हैं उसमें से बेस्ट Current Affairs मैं उठा कर लाया हूँ आपके लिए। और यहाँ, आ, इससे एग्जाम्स में क्वेश्चन पूछे जाने के बहुत ज़्यादा संभावना है। और Telegram channel हमारा जरूर ज्वाइन करें, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है, वहाँ पे आपको बहुत सारे कंटेंट, इंपॉर्टेंट कंटेंट मिलेंगे। और तो चलिए हम लोग फिर नेक्स्ट वीडियो मिलेंगे, तब तक के लिए जय हिंद।